लोकसभा चुनाव के लिए congress ने एक बार फिर से 31 उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है, जिसमें गुजरात, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के नाम शामिल है। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के अंदर 19 उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है, जिसमें अभी हमारे साथ मौजूद है tonk- sawai madhopur से उम्मीदवार NamoNarainMeena, जो कि पूर्व में केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं। नमो नारायण जी से खास बातचीत करते हैं। सबसे पहले नमो नारायण जी, बधाई हो आपको tv9 bharatvarsh की ओर से एक बार फिर से उम्मीदवार बनाया गया है। 2009 में हालांकि आप उम्मीदवार थे वहां से और केंद्रीय मंत्री भी बने। अब किस तरह से देखते हैं इस जिम्मेदारी को और क्या चैलेंजेस रहेंगे, क्योंकि ऐसा कहा जाता है भाजपा कैंडिडेटों के जो उम्मीदवार हैं उनके द्वारा कि मोदी लहर फिर से है।
देखिएगा, सबसे पहले तो आपको धन्यवाद देता हूँ, आपके चैनल को धन्यवाद देता हूँ, साथ ही मेरे पार्टी के हाईकमान, मुख्यमंत्री जी और उप मुख्यमंत्री और हमारे महामंत्री को, जिन्होंने मुझे एक बार पुनः tonk- sawai madhopur से प्रत्याशी बनाए हैं। जहाँ तक सवाल जीतने का है, कोई मोदी लहर नहीं है राजस्थान में। हमारी सरकार बनी है हाल ही में कुछ महीने पूर्व, और congress के प्रति लोगों का रुझान है और हम लोग भारी संख्या में जीत करके और राजस्थान से पार्लियामेंट में जाएंगे। मुझे बनाने के पीछे एक कारण सबसे बड़ा है कि मैं यहाँ का स्थानीय रहने वाला हूँ। जौनापुरिया जी हरियाणा के रहने वाले हैं, बाहरी हैं, न बोली जानते हैं, न भाषा जानते हैं, लोगों की समस्या जानते हैं, न उन्होंने पाँच साल में गांव में गए, न ही कुछ उन्होंने कोई काम कराया है जिसके आधार पर वो वोट मांगेंगे। देखिएगा, राष्ट्रीय मुद्दों के बजाय लोकल मुद्दे ज़्यादा कामयाब होते हैं। कोई चरागाह नहीं है tonk- sawai madhopur कि बाहर के लोग यहाँ आ जाएं और कुछ काम धाम नहीं करें और फिर दोबारा वोट आके मांगे, जनता ऐसे लोगों को नकारेगी। मुझे पूर्ण विश्वास है कि tonk- sawai madhopur की जनता एक बार पुनः मुझे भारी बहुमतों से जिता करके और पार्लियामेंट भेजेगी। जहाँ तक प्राथमिकताओं का सवाल है, देखिएगा ये दोनों जिले पिछड़े हैं। मैंने पहले प्रयास करके और टोंक और सवाई माधोपुर को भारत सरकार से पिछड़ा जिला घोषित किया था और डायरेक्ट काफ़ी सारा करीबन 40-45 करोड़ रुपए हर साल दोनों जिलों को मिलता था, जिससे उनका इंफ्रास्ट्रक्चर और पंचायत और म्यूनसिपलिटियों में बहुत सारे काम हुए। वो भी अब ख़त्म हुआ।
नमो नारायण जी, एक आपको इंटरप्ट करूंगा, एक सवाल है मेरा। सवाल ये है कि आपने कहा कि भारी हैं जौनापुरिया, पिछली बार जो congress ने उम्मीदवार उत-, उतारा था मोहम्मद अजरुद्दीन, वो भी तो बाहरी थे, मतलब congress की नीति सही नहीं थी उस वक्त, इसलिए congress हारी, या फिर क्या कारण रहा?
देखिएगा, जो भी उस समय कारण रहा हो, लेकिन लोगों ने ये महसूस किया है कि जब जब भी यहाँ बाहरी उतारे उसकी वजह से हमारे तो ये जिला पिछड़ गया टोंक। देखिए, पहले एक बार पचेरवाल जी यहाँ रिप्रेजेंट किए, वो बाहरी थे। बंसीवाल जी आए, वो भी बाहरी थे। मेघवाल जी आए, वो भी बाहरी थे।
और ये भी भारी आ गया। क्या बीजेपी कोई tonk- sawai madhopur का कैंडिडेट नहीं उतार सकती थी या राजस्थान का कोई कैंडिडेट नहीं उतार सकती थी जो उनको बाहर से व्यक्ति जाने लगा? लोग बाग ये महसूस करने लगे हैं कि बाहरी व्यक्ति वोट लेके चला जाता है और बाद में न तो गांव में घूमता है, न लोगों के सुख और दुख में सम्मिलित होता है और न कोई नया प्रोजेक्ट ला करके काम करता है। इसलिए लोगों, लोग अब के ऐसे बाहरी कैंडिडेट जौनापुरिया जी को नकारेगी, ऐसा मेरा पूर्ण विश्वास है।
सर, रेलवे की एक बड़ी समस्या है। टोंक की बात करें तो लगातार लोग वहाँ के डिमांड कर रहे हैं। आप अब लोकसभा के उम्मीदवार बन गए हैं, आपसे भी लोग सवाल पूछेंगे क्योंकि आप भी वहाँ से पहले प्रत्याशी रहे हैं और पहले मंत्री भी रहे हैं, तो क्या प्राथमिकता रहेंगी प्रमुख रूप से?
देखिएगा, <clears throat> बिल्कुल सही है। टोंक को रेल से जोड़ना वहाँ का लोगों का सपना रहा है। बेगम फिरदौस थी जिन्होंने बीड़ा उठाया था, लेकिन कामयाब नहीं हो पाई। मेरे को ये चैलेंज के रूप में मैंने स्वीकार किया था, मैंने प्रयास किए और ये आपकी अजमेर से जो आती है आपकी रेलवे लाइन नसीराबाद तक, नसीराबाद के बाद केकड़ी, हमारा टोंक और सवाई माधोपुर जोड़ने वाली रेलवे लाइन को मैंने उसको कैबिनेट से मंजूर कराया, भारत सरकार से मंजूर शुदा योजना पड़ी हुई है। अब उसमें एमयू के तहत में राजस्थान सरकार को ज़मीन उपलब्ध करानी है। हमारी यहाँ सरकार है, मुझे पूर्ण विश्वास है कि राजस्थान सरकार ज़मीन एक्वायर करके देगी और ताकि भारत सरकार इसको प्रोजेक्ट को प्रारंभ कर सके। मेरा पूर्ण विश्वास रहेगा, पूर्ण विश्वास है और मेरे प्रयास रहेंगे कि मैं ये सारी प्रोजेक्ट को चला करके और वहाँ काम चलाऊँ ताकि रेलवे लाइन से टोंक जुड़ सके।
सर, एक अंतिम सवाल है, बेरोजगारी सवाई माधोपुर की एक बड़ी समस्या है, युवा काफ़ी तादाद में बेरोजगार हैं। अगर आप सांसद बनते हैं, आपको उम्मीदवार तो बनाया गया, अगर सांसद बनते हैं तो क्या प्राथमिकता रहेंगी? क्या अगर आप लोकसभा की दहलीज पे पहुंचते हैं, संसद की दहलीज पे पहुंचते हैं, तो जो बेरोजगार युवा हैं उनकी आवाज़ NamoNarainMeena बनेंगे या बनेंगे तो क्या, क्या प्लानिंग है NamoNarainMeena के पास उसके लिए?
देखिएगा, <clears throat> बेरोजगारी की समस्या सारे देश में। पिछली बार मोदी जी ने ये, ये कहा था कि दो करोड़ लोगों को रोजगार देंगे, वो उनका एक तरीका जुमला साबित हुआ। राजस्थान में भी वसुंधरा जी ने ये कहा था पंद्रह लाख लोगों को नौकरी लगाएंगे, वो भी एक जुमला ही साबित हुआ, बहुत कम नौकरियां दे पाई। हमारा प्रयास होगा कि हम नौकरियां क्रिएट के जितनी भी हमारी अभी मौजूदा राजस्थान सरकार है, उन्होंने बहुत सारी एक के बाद एक जो खाली जगह पड़ी हुई थी, जिनकी भर्तियां नहीं हुई थी, वो निकाली है।
भारत सरकार भी हमारे टाइम में खूब नौकरियां निकली थी, रेलवे में काफ़ी भर्तियां हुई थी, इनके टाइम सारी उल्टी नौकरियां कम मिली as compare to UPA government. हम लोगों ने उस ज़माने में ही स्किल डेवलपमेंट के सारे इंस्टीट्यूट खोले थे। मेरे टाइम में सैंतीस हमने स्किल डेवलपमेंट के इंस्टीट्यूट खोल दिए थे जो बैंक चलाते थे। कई का मैंने उद्घाटन भी किया था। मेरे टोंक और सवाई माधोपुर में मेरे टाइम में दो इस तरह के ट्रेनिंग सेंटर किए थे। एक तो वोकेशनल ट्रेनिंग दी जाए ताकि वो लोग बाग खुद ही भी अपना धंधा कर सके और विभिन्न जगह जा कर के वो एडजस्ट हो सके। नौकरियां देना सबसे बड़ी समस्या है, तो ये बेरोजगारी की समस्या हम congress धीरे धीरे इसको पूरी करेंगे और लोगों को रोजगार लगाएंगे। बेरोजगारी भत्ता हमारी राजस्थान सरकार ने अनाउंस किया है और एक अप्रैल से जो बेरोजगार है उनको बेरोजगारी भत्ता दिया जाएगा तीन हज़ार पाँच सौ प्रति ताकि वो तैयारी करें और फिर नौकरियों में जाएं। प्रयास करेंगे कि हमारे यहाँ कुछ इंडस्ट्रीज लगे ताकि लोकल रोजगार हो, छोटे छोटे उद्योग धंधे लगे उनमें हमको रोजगार मिले और सरकारी नौकरियों में जो पेंडिंग पड़ी हुई है वैकेंसी उनको हमारी सरकार, राजस्थान सरकार पूरे समय समय कर रही है। और भारत सरकार में भी हमारी गवर्नमेंट अगर बनेगी तो राहुल गांधी जी के नेतृत्व में इसका हल निकाला जाएगा और हम ज़्यादा से ज़्यादा बेरोज़गार लोगों को रोज़गार देने का प्रयास करेंगे, हमारी प्राथमिकता रहेगी।
जी सर, एक सवाल है, सियासी गलियारों में इस बात की चर्चा है कि आपके भाई के सामने आप चुनाव लड़े थे पिछली बार, हरिश्चंद्र मीणा के सामने, वो बीजेपी छोड़ के congress में आ गए। क्या आप हरिश्चंद्र मीणा, NamoNarainMeena का साथ देंगे और किस स्तर तक जाके देंगे, क्योंकि वो भी एमएलए वहीं से हैं?
देखिएगा, वो तो पिछली बार की बात है, पार्टी ने उनको दिया, मेरे को पार्टी ने दे दिया, आइडियोलॉजी की लड़ाई थी, वो जीत गए थे, हम हार गए। हरीश जी वापस अपने घर में आ गए, congress के थे, congress परिवार के थे, आ गए, आ गए और फिर हमारी पार्टी ने उनको एमएलए का टिकट दिया देवली उनियारा से और बड़े इक्कीस हज़ार वोटों से जनता ने जितवाया।
घर वापसी लाख रुपए की।
मैंने भी उनको सहयोग किया। फिर जनता मेरे को देगी, सारे एमएलए भी मुझे सहयोग देंगे, सबके सहयोग से हम भारी मतों से जीतूंगा, ऐसी मेरे को उम्मीद है और मेरे को विश्वास है कि जनता ज़बरदस्त मेरे को फेवर करेगी।